Hello and welcome to my channel. मैं रोहित यार स्वागत करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल ROHIT KI KAKSHA में। तो जैसा कि मैंने कल आपको बता के रख दिया था अपने चैनल के कम्युनिटी टैब के थ्रू कि मैं आज आपको JHARKHAND RAI UNIVERSITY जो कि Ranchi में उसके बारे में college review दूंगा। मतलब इस college review 10 मिनट से ये 15 मिनट के बीच की होगी, जिसमें मैं आपको इस कॉलेज के बारे में सब कुछ बताऊंगा, जैसे कि स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कि कैसे एडमिशन्स होंगे, ऑफलाइन एडमिशन्स आप ले सकते हो, ऑनलाइन एडमिशन ले सकते हो, स्कॉलरशिप स्कीम क्या है, प्लेसमेंट्स कैसे हैं, कौन कौन से यहाँ पे कोर्सेज और उन कोर्सेज़ की फ़ीस कैसी है, स्टूडेंट्स का रिव्यूज़ कैसा है, ये सब कुछ इसी 10 से 15 मिनट के बीच में होगा। तो कुछ नहीं आपको करना है, बस 10 से 15 मिनट आपको अपने समय का देना है, जहाँ पे आपको यहाँ इस कॉलेज के बारे में टोटली पता चलेगा। क्योंकि अभी एडमिशन का दौर चल रहा है और आप भी एडमिशन लेने के लिए ढेर सारे कॉलेजेस के बारे में जानना चाहते हो। वैसे हमने बहुत सारे कॉलेजेस के ऊपर बना के रखा हुआ है झारखंड में, जैसे साईनाथ यूनिवर्सिटी Ranchi, फिर आपका आरका जैन यूनिवर्सिटी जमशेदपुर, और भी बहुत सारे कॉलेजेस हैं जैसे Y B N university, N S U Jamshedpur, और भी बहुत सारे कॉलेजेस के ऊपर हमने बना के रखा हुआ है, और भी बहुत सारे कॉलेजेस के ऊपर आने बाकी है। तो आप उन सब कॉलेजेस के रिव्यूज़ आप प्लेलिस्ट में जाइए, आराम से आप वहाँ पे जाके हमारे BTech college reviews, polytechnic college reviews, BEd college reviews, ये सब के किसी भी एक प्लेलिस्ट को ओपन करेंगे आपको बहुत सारे college reviews वहाँ देखने को मिलेंगे। आप उसमें समय दीजिए और देखिए। और अगर आप चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपसे रिटर्न में कुछ नहीं मांग रहा हूँ, सिर्फ मैं आपसे यही चाहता हूँ कि अगर आप नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आप पुराने सब्सक्राइबर तो इस वीडियो को शेयर करिए, दूसरों को भी बताइए कि हाँ आपको इस कॉलेज के बारे में जानना है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं, जहां आपको 10 मिनट में सब कुछ समझ आएगा। क्योंकि बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं जो आपके दोस्त, रिलेटिव, भाई बहन, बहुत सारे सबको ही हैं जो एडमिशन्स लेने के लिए इस साल घूम रहे होंगे या फिर ट्राई कर रहे होंगे। तो यहाँ पे बहुत ईजी तरीका है कि आप इस कॉलेज के बारे में 10 मिनट में जान जाएंगे। तो कुछ नहीं करना, सिर्फ इस चैनल पे आपको एक सब्सक्राइब का बटन दबाना है, बाकी काम आपका खत्म हो जाएगा। और आप हमारा Telegram ग्रुप है, Telegram ग्रुप में भी ज्वाइन होकर वहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन के बारे में पूछ सकते हैं। वहाँ भी करीबन हज़ार से ज़्यादा मेंबर्स हो चुके हैं। तो आप Telegram ग्रुप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप इजीली जाके वहाँ से Telegram ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। अब आगे हम लोग बात करते हैं JHARKHAND RAI UNIVERSITY के बारे में कि ये कॉलेज भाई प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, ठीक है, ओनली प्राइवेट यूनिवर्सिटी ऐसा लिखा हुआ है कि झारखंड, बिहार एंड वेस्ट बंगाल, जैसा कि आपको स्क्रीन में देखने को मिल रहा है। यूजीसी से अप्रूव्ड है, ठीक है, नैक से अप्रूव्ड है, ठीक है, इससे कोई दिक्कत नहीं है। फिर आगे मैं आपको सबसे पहले इसके कोर्सेज़ के बारे में बता देता हूँ कि कौन कौन से कोर्सेज़ यहाँ पे होते हैं। जैसे अगर अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज आप ढूंढ रहे हो तो बीटेक इन कंप्यूटर साइंस आपको यहाँ मिल जाएगा, ठीक है। फिर बीटेक इन माइनिंग इंजीनियरिंग आपको मिल जाएगी। जैसे कि मैंने एक वीडियो ये भी बनाया कि कौन कौन से सिर्फ सिर्फ माइनिंग इंजीनियरिंग के ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया था कि कौन कौन से माइनिंग इंजीनियरिंग के कॉलेजेस हैं झारखंड में, तो वो भी वीडियो सेक्शन में आपको बने हुए मिल जाएगी, जहाँ पे करीबन मैंने 8 से 9 यूनिवर्सिटीज़ या कॉलेजेस का नाम लिया था जो माइनिंग कॉलेजेस या माइनिंग इन बीटेक कराती है, ठीक है। तो यहाँ बीएससी इन एग्रीकल्चर भी होता है, B L L B, L L B, B Tech mining. अब अब बात आता है कि इतने सारे कोर्सेज हैं, बी बी ए है, बी फार्मा है, बी सी ए है, फिर पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज में M B A, M C A, M S C agriculture है, डिप्लोमा में डी फार्मा होता है, डिप्लोमा इन माइनिंग इंजीनियरिंग होता है और डॉक्टर में PhD full time part time दोनों। अब डिपेंड करता है कि आपको फीस स्ट्रक्चर कैसे पता चलेगा कि कैसे किसका फीस स्ट्रक्चर है। तो जैसे मैंने एक एग्जांपल के तौर पे बीटेक इन कंप्यूटर साइंस का ओपन करके रखा होता है, ठीक है। इसके जस्ट आप नीचे जाओगे तो आपको यहाँ पे एलिजिबिलिटी पहले बता देगा कि आपको टेन प्लस टू पास होना चाहिए, ऑब्वियस है। और अगर आप डिप्लोमा कैंडिडेट है तो आप लेटरल एंट्री एडमिशन इजीली ले सकते हो, ठीक है। चार साल का साठ सीट्स रहती हैं। यहाँ एकदम सिंपल सा क्लिक करना आपको, click to know fee structure, आपको अपना मोबाइल नंबर देना, ओटीपी आएगा और आपके मोबाइल नंबर पर आपको वो मैसेज कर देंगे या फिर एक प्रोस्पेक्टस आपको हो सकता है भेज दे या फिर खुद कॉल करें। ये भाई प्राइवेट यूनिवर्सिटी की अपनी तरीके होते हैं कि कैसे वो इंगेजमेंट्स ले, कैसे वो स्टूडेंट्स को अपने तरफ खींचे, ठीक है। जैसे एक यहाँ पे ये भी लिखा हुआ है, एक कैंडिडेट्स का नाम भी दिया हुआ नंदिता कुमारी का, जिनका कैपजेमिनी में प्लेसमेंट हुआ है as a BTech in computer science, इन्होंने इसी कॉलेज से किया था। लेकिन ये नहीं बताया गया कि कितना पैकेज हुआ है, पाँच लाख, दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख या कितना का पैकेज हुआ, ये नहीं बताया गया। तो यहाँ बीटेक इन कंप्यूटर साइंस के बारे में पूरा डिटेल में दिया हुआ है। और वही अगर आप प्रोग्राम्स में और कोई भी चीज़ को जैसे ओपन करते हो, जैसे बीटेक इन माइनिंग को आप ओपन करोगे तो बीटेक इन माइनिंग के बारे में बता दिया जाएगा यहाँ पे कि आपको यहाँ पे इसका एलिजिबिलिटी क्या है, वही सेम टू सेम है। अगर आप लेटरल एंट्री लेना चाहते हैं तो लेटरल एंट्री आके ले सकते हैं। इसका भी फीस स्ट्रक्चर जानने के लिए आपको यहाँ क्लिक करें और अपना मोबाइल नंबर दे। तो ये सब चीज़ें हो गई। अब जैसे बात कर लेते हैं, आप किसी भी कोर्सेज के बारे में ओपन करेंगे तो आपको वही तरीका को अपनाना पड़ेगा, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पे जैसे ही आप इनका साइट ओपन करेंगे तो सबसे पहले आपको ये पॉपअप स्क्रीन करेगा जहाँ पे आप अपना डिटेल्स भरे। अगर आपको एडमिशन के इच्छुक है तो आप अपना डिटेल्स भर दे, वो आपको अपने आप कॉल कर लेंगे, आपको कॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ ऐसे ही आपको रिटर्न में कॉल करते रहती हैं, ठीक है। तो आपको कोई भी कोर्सेज के ऊपर फीस स्ट्रक्चर जाना हो, आप एकदम ईजी तरीका वही है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट में फिर बात कर लेते हैं आपको यहाँ पे कि क्या क्या यहाँ चीज़ें होती है। जैसे कैंपस एंड न्यूज़ के बारे में यहाँ पे बहुत सारे क्लब्स बने हुए हैं, जैसे cultural club, sports club, science club, management club, IT club, fine arts club, बहुत सारे इवेंट्स भी यहाँ पे होते रहते हैं, ठीक है। जैसे फ्रेशर्स डे होते रहता है जिसका नाम यहाँ पे अभी वादन लिखा हुआ है, एनुअल फेस्ट होता है जिसका नाम तरंग इन्होंने दिया है, फिर डांडिया इवनिंग होती है जो दशहरा के टाइम में होती है, फिर आपका बीस क्विज भी होते रहता है, एनुअल स्पोर्ट्स डे स्पर्धा के नाम से दिया हुआ है, फेयरवेल दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद एलुमिनी मीट भी दिया हुआ है, ठीक है। कैंपस स्टोरीज में आप फोटो गैलरी में जाके दे सकते हैं। फिर JHARKHAND RAI UNIVERSITY न्यूज़ के इवेंट्स एंड सेमिनार्स के बारे में जान सकते हैं। कॉन्वोकेशन जो इनका पिछले साल हुआ था, स्पेशल कॉन्वोकेशन और ट्वेंटी एटीन का कॉन्वोकेशन के बारे में भी जान सकते हैं। मतलब ये कॉलेज में ये सब चीज़ें होती रहती है। इतना बड़ा यूनिवर्सिटी है तो इवेंट्स तो होना लाजमी सी बात है और फेस्ट तो होना सिंपल सी बात है। सबसे पहले इनकी प्रोस्पेक्टस को मैं आपको दिखा देता हूँ जो इन्होंने जारी किया अपना इस साल के एडमिशन्स के लिए कि क्या क्या चीज़ें हैं। तो आप देख सकते हैं जैसे कुछ कुछ इवेंट्स के इनके पिक्चर्स हैं, तरंग के या फिर अभिवादन के, ये सब आप देख सकते हैं, ठीक है। अब उसके बारे में अगर आपको प्रोस्पेक्टस चाहिए तो आप इनके वेबसाइट में खुद चले जाइए, आपको साइड में दिख जाएगा प्रोस्पेक्टस के नाम से, ठीक है। फिर उसका देखिए कौन कौन से बोर्ड्स हैं, जैसे एलएलबी होता है तो यहाँ बार काउंसिल ऑफ इंडिया से ये अप्रूव्ड है, ठीक है। Association of Indian university AIU से भी आपका यहाँ पे है, फिर लॉजिस्टिक्स स्किल काउंसिल से भी है, ministry of skill development and entrepreneurship से भी है। तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे ये एफिलिएटेड। हॉस्टल फैसिलिटीज़ भी हैं, हॉस्टल के बारे में भी आपको जाना तो मैं तो आपको सिंपल से यही बोलूँगा कि आपको कुछ आपको कुछ करना नहीं है, बस आपको सिंपल सा जो ये मैं पहले दिखाया था ना आपको कि पॉपअप उनका वो आता है, पॉपअप में अपना डिटेल्स भर दीजिएगा, वो आपको कांटेक्ट कर लेंगे।
करना नहीं।
तो आपको सिर्फ और सिर्फ आपको पूछना रहेगा उनसे कि क्या जानना है। और आप ऐसे मुझे Instagram या मुझे Twitter या मैंने जैसा कि बोला ना कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा Telegram group का लिंक मिलेगा, वहाँ जाइए या फिर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, कुछ नहीं करना। और दूसरों लोगों के भी ये वीडियोस को शेयर करें। और भी मैं सिर्फ ये वीडियोस की नहीं बात कर रहा हूँ, आपको किसी भी चीज़ से रिलेटेड, झारखंड बोर्ड में काउंसलिंग से रिलेटेड कि कैसे आपको बीटेक में एडमिशन लेना है, मेडिकल में कैसे लेना है, A N M, G N M, nursing courses, किसी भी तरह diploma, polytechnic first year BTech, second year BTech, diploma में लैटरल एंट्री, I T I में एडमिशन से कैसे भी लेना है, ये सारे चीज़ों पे वीडियोस हमारे चैनल बनाता है। तो आपको सिर्फ सब्सक्राइब करना है, आपको आगे की चीज़ें हम पे छोड़ देनी है, ठीक है। फिर मैं सबसे पहले बता देता हूँ प्लेसमेंट कैसा है इस कॉलेज का, ठीक है। प्लेसमेंट के बारे में सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। प्लेसमेंट में ये इन सब लोगों का हुआ है, प्लेसमेंट का मैं सक्सेस स्टोरीज आपको दिखा देता हूँ कि स्टूडेंट्स का कहाँ कहाँ प्लेसमेंट हुआ, लेकिन ये नहीं बताया गया कि पैकेज कितना का मिला है, ठीक है। जैसे यहाँ पे पिछली बार बताया गया है कि 2018-21 का बैच के बीसीए के स्टूडेंट का टीसीएस में हुआ है, लेकिन ये नहीं बताया गया है कि कितना का पैकेज हुआ है। ये नहीं लोग जारी करते, बहुत ऐसे यूनिवर्सिटीज़ जो जारी नहीं करते हैं और बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ जारी करते हैं। बहुत ऐसे ऐसे यहाँ पे नाम बहुत लिखा हुआ है कि इनका इनका यहाँ हुआ वहाँ हुआ है, लेकिन और मेनी मोर बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, लेकिन ये नहीं बताया गया कि कितना का पैकेज हुआ है। तो अब एक एवरेज यूनिवर्सिटी आप समझ सकते हो जहाँ पे आप अगर आपको नॉर्मल फीस में एक डिग्री कंप्लीट करनी है तो आप बिल्कुल यहाँ कर सकते हैं, जहाँ पे आप 10% 20% ये भी इच्छा रख सकते हो कि हाँ आपका प्लेसमेंट में नाम आ सकता है। लेकिन आप जब तक आप अपने एकेडमिक ईयर में अच्छे नहीं रहोगे तब तक आपको प्लेसमेंट भी कोई कंपनी नहीं देगी। तो सिंपल सी ये वीडियो है जहाँ पे मैंने आपको हर एक चीज़ कवर किया और वीडियो मेरे ख्याल से मैंने 10 मिनट के अंदर ही कवर कर दिया है कि आपको कैसी ये कॉलेज है, कैसी यूनिवर्सिटी है, कैसी यहाँ का स्टूडेंट का रिकॉर्ड रहा है। बहुत सारे रिव्यूज़ हैं स्टूडेंट जो जहाँ पढ़ते हैं वहाँ का तो अच्छा बोलेंगे ही, तो ऑब्वियस सी बात होती है। अब क्या है नहीं है वो आपको अगल बगल से ही पता चल जाएगा। लेकिन आप मेरे हिसाब से देखें तो आपको एक एवरेज कॉलेज है जहाँ पे आप नॉर्मल फ़ीस, एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी की फ़ीस के हिसाब से आप ठीक से एकदम यहाँ से अपना डिग्री कंप्लीट करके निकल सकते हो, जहाँ पे कॉलेज रिक्रूटर्स आते हैं, ठीक है, जहाँ पे रिक्रूटर्स आते हैं, कंपनीज आती है जो आपको यहाँ पे प्लेसमेंट देने के लिए हो सकता है। जैसे फ्यू ऑफ our recruiters के नाम पे इन्होंने यहाँ पे ये सब दे के रखा हुआ है कि ये सब कंपनीज आती हैं, जैसे सेल के नाम दे के रखा है, टायो रोल्स लिमिटेड का नाम दे के रखा हुआ है, आईसीआईसीआई बैंक का नाम दे के रखा है, Tata Motors, Jindal steel power, Aditya Birla, ये सब का रिक्रूटर्स में नाम दे के रखा हुआ है। लेकिन इन सब में कितना इनका प्लेसमेंट हुआ इसकी कोई रिकॉर्ड नहीं है। इवन यहाँ कोल इंडिया का भी नाम दे के रखा हुआ है। तो मैं तो आपको यही बोलूँगा कि अगर आप फ़ीस इनके अफोर्ड कर सकते हो तो आप बिल्कुल बिल्कुल इस प्राइवेट यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हो। तो इतनी ही थी इस वीडियो में जहाँ पे बस मैंने अपने कंप्लीट डिटेल इस कॉलेज के बारे में बता दिया। तो मिलता हूँ आपसे आगे के वीडियोज़ में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, सेफ रहें, सुरक्षित रहें। Thank you.